नारायण स्वामी बहुत खुश थे। हमने आपसे, आप यदि देखिएगा तो उस विश्लेषण में हमने कहा था कि कांग्रेस बहुत खुश है और नारायण स्वामी क्रेडिट ले रहे थे कि किरण बेदी की विदाई मेरे कहने पे हुई है। कांग्रेस ये कह रही थी कि किरण बेदी को जो हटाया गया है वो लगातार शिकायत हम कर रहे थे इसीलिए हटाया गया। पूरा क्रेडिट ये ले रहे थे, ले रही थी कांग्रेस। नारायण स्वामी क्रेडिट ये ले रहे थे कि किरण बेदी लगातार बदतमीजी कर रही थी और किरण बेदी राज्यपाल उपराज्यपाल की ज़िम्मेदारी नहीं निभा रही थी, इसीलिए हमने राष्ट्रपति जी से शिकायत की थी और राष्ट्रपति जी ने मान लिया। हद ये था, नारायण स्वामी इस स्तर तक गिरते चले गए थे अपने, और कहते हैं ना कि नारायण स्वामी के बारे में कहा जाता है कि वो एकदम से आ, उनका अपना कोई रीढ़ विहीन एक नेता है और कांग्रेस में जब आप रीढ़ विहीन होते हैं तभी चल पाते हैं। दरअसल कई बार लगता है कि राजनीति का ये चरित्र भी है कि आप रीढ़ विहीन हैं तभी आप चल पाएँगे। खास करके कांग्रेस में यही चलता रहा कि 10 जनपद में आप जितना लेट जाएँगे, मोतीलाल वोरा तो अब नहीं रहे, मोतीलाल वोरा के बारे में यही कहा जाता था कि वो जी सर वाले आदमी हैं, उनका अपना कुछ नहीं चलता, बस हर बात में परिवार के सामने जी सर करते हैं। लेकिन नारायण स्वामी ने <clears throat> तीन दिन पहले तो यही कहा था ना आपसे, कैमरे पर यही कहा था ना कि हमने जो चाहा वही हुआ, हमने किरण बेदी की बहुत शिकायत राष्ट्रपति के पास की थी, राष्ट्रपति ने इस तरह से काम किया था, किरण बेदी ने ऐसा काम किया था कि हम परेशान थे और इसीलिए किरण बेदी की विदाई हुई। लेकिन मैंने आपसे क्या कहा था, मैंने आपसे कहा था कि किरण बेदी को उनके काम के कारण नहीं हटाया गया है। किरण बेदी ने दरअसल दरअसल पुद्दिचेरी में कांग्रेस का काम लगा दिया था और वो काम उनका हो चुका हुआ था। कांग्रेस को ये समझ में नहीं आया। rahul gandhi कहते हैं ना कि दूसरे के किए हुए पे भुनाने में लगे हुए थे, किसान आंदोलन को भुना लें या मजदूर वाला मामला भुना लें या कि सब करनी धरनी आपका है, लेकिन वो आप भुनाने में लगे हुए थे। आज जब बहुमत साबित करना था, और मैंने आपको कल भी कहा था कि कल पुद्दिचेरी में सरकार गिर जाएगी। पुद्दिचेरी में जो अभी अभी जानकारी के मुताबिक मात्र 26 विधायकों की विधानसभा रह गई थी, मात्र 26 विधायकों की विधानसभा रह गई थी, और जिसमें 15 जो विधायक थे कांग्रेस के, तो कायदे से कांग्रेस अकेले चाहती तो सरकार बना लेती। वहाँ डीएमके के साथ सरकार थी, क्योंकि तमिलनाडु से नजदीक है तो पूरा डीएमके, एआईए डीएमके का वहाँ प्रभाव है। वो केंद्र शासित राज्य होते हुए भी एआईए डीएमके और डीएमके का प्रभाव है, तो एआईए डीएमके और bjp का एक गठजोड़ है। वैसे bjp का कोई चुनाव प्रतिनिधि वहाँ नहीं था, प्रति नियुक्त प्रतिनिधि जो होता है वो तीन राष्ट्रपति के द्वारा जो होते हैं वो तीन जो है bjp कोटे से, चूँकि केंद्र में सरकार है इसीलिए।
पंद्रह में से छह विधायक कांग्रेस से बाहर हो गए, मतलब जाते जाते ये हो चुका हुआ था। कांग्रेस के छह विधायक टूट चुके हुए थे, मात्र पुद्दिचेरी में नौ विधायक कांग्रेस के बचे, डीएमके के तीन में से उसमें से भी एक बाहर हो गए। मतलब एकदम से मध्य प्रदेश की स्थिति में हो गई। और कांग्रेस चूंकि बिना सिर पैर की जो politics करती है, उसका आलम यह है कि अब राज्यपाल के पास जो अतिरिक्त प्रभार है तेलंगाना के राज्यपाल का, उनके पास इस्तीफा देने के लिए कुमारस्वामी को जाना है और कुमारस्वामी इस्तीफा दे देंगे। उसके बाद अब ये विवेकाधिकार है राज्यपाल का कि वो राष्ट्रपति शासन लागू करते हैं या फिर ये जो गठबंधन की जो सरकार एनडीए को अवसर देते हैं, जिसमें एआईएडीएमके, bjp, निर्दलीय, ये सब हैं। दरअसल वहां पर जो सरकार थी वो कांग्रेस, डीएमके और एक निर्दलीय के माध्यम से, तीन निर्दलीय था, तीन डीएमके का था, पंद्रह कांग्रेस के, पंद्रह तीन अट्ठारह हो गए और एक निर्दलीय, उन्नीस लोगों की का बहुमत था। तो एक तरह से कह सकते हैं कि वहां पर एक पूर्ण बहुमत की सरकार थी कांग्रेस की। लेकिन आप कल्पना कीजिए कि ये कैसे, ये कैसे पतन की तरफ जा रहे हैं, झूठ और मक्कारी से कांग्रेस कैसे खारिज हो रही है, लेकिन कांग्रेस के खिलंदर किस तरह के बयान दे रहे हैं। ये इस बात को हम अभी लंबा ना खींचते हुए हम पेट्रोल पे आएंगे। ये चूंकि एकाएक ये खबर आई, मुझे मुख्य मुख्य रूप से पेट्रोल पे आना था, लेकिन ये खबर डेवलपमेंट की आ गई है तो मैंने आपको ये बता दिया कि मध्य प्रदेश के तर्ज पे कांग्रेस की एक और सरकार गई। अब कांग्रेस की कायदे से कह लीजिए तो राज्य पूरे देश भर में दो सरकार है, एक छत्तीसगढ़ में भूपेश बघेल की सरकार और एक राजस्थान में जो अशोक गहलोत की सरकार। ये दो सरकारें हैं जो दस जनपद की भक्ति भाव से है। एक सरकार कांग्रेस की और है जो पंजाब में है, लेकिन पंजाब में हम और आप अक्सर कहते हैं कि पंजाब में जो सरकार है वो दरअसल कैप्टन अमरिंदर की सरकार है, और ये पता चल जाएगा चुनाव के बाद कि कैसे वो कैप्टन अमरिंदर की सरकार है। लगातार rahul gandhi और दस जनपद ये प्रयासरत है कि वहां सिद्धू को ज़िम्मेदारी दे दी जाए, प्रदेश का कम से कम अध्यक्ष सिद्धू हो जाए, लेकिन टांका भिरा दिया है पायलट कैप्टन अमरिंदर ने कि नहीं, हम भी जट सिख हैं और ये भी जट सिख है, इसीलिए दोनों जट सिख यहां का नहीं रहेगा प्रभावशाली, एक अध्यक्ष के रूप में और एक सीएम के रूप में। और किसी भी तरीके से कैप्टन नवजोत सिंह सिद्धू को माफ करने के लिए तैयार नहीं है, क्योंकि नवजोत सिंह सिद्धू कैप्टन अमरिंदर की राज में रहते हुए कब्र खोद रहे थे कैप्टन की, और जब उन्होंने इस्तीफा दे दिया तो कहा कि मेरा कैप्टन तो सिर्फ rahul gandhi है, किसी भी राज्य के मंत्री का कैप्टन केंद्रीय केंद्र का केंद्रीय अध्यक्ष सेंट्रल अध्यक्ष नहीं हो सकता, लेकिन मिर्ची लगाई थी कैप्टन को, तो कैप्टन माफी को तैयार नहीं है। वहां की जो पूरी politics है वो कैप्टन की है।
तो नट सेल में ये कि कांग्रेस कह, कहने के लिए तो राज्य सरकारें बनाना चाह रही है, सपना rahul gandhi मोदी की कुर्सी पर बैठने के लिए है और उनके खैराती उन्हें दिन रात सपना दिखा रहे हैं, लेकिन आलम यह है कि दिन प्रतिदिन सरकारें जा रही है। मध्य प्रदेश में बबली को राज्यपाल राज्यसभा भेजने के चक्कर में दिग्गी ने सपना दिखाया कि बंटी तो चले गए, बबली को भी राज्यसभा भेज दिया जाए। वो तो पारंपरिक सीट्स अमेठी से हार चुके हुए थे तो उनको भेज दिया गया, अमेठी से हारना ही था तो भेज दिया गया वायनाड। लेकिन अब देश में सांसद के रूप में कांग्रेस को कहीं भी जीतना मुश्किल है, इसीलिए बस प्रियंका वाड्रा को, प्रियंका वाड्रा को राज्यसभा भेजने के चक्कर में जो झाड़ पे चढ़ाया, चापलूसी के चक्कर में जो दिग्गी ने चापलूसी की कि हम प्रियंका को राज्यसभा भेजना चाहते हैं, और इसके लिए जो पर कतरने की कोशिश ज्योतिरादित्य सिंधिया को हो रही थी, उसके कारण मध्य प्रदेश की सरकार चली गई। वहां पे नारायण स्वामी वहां पर भी दस जनपद की चापलूसी में अपनी पार्टी की कब्र खोद रहे थे, तो आज वहां से भी सरकार चली गई। तो कांग्रेस किसानी के नाम पर, पेट्रोल के नाम पर अलग-अलग झूठ और फरेब से, जो फरेब और झूठ और मक्कारी का काम करना चाहती है, उसकी परिणति ये हुई कि मध्य प्रदेश के बाद एक और राज्य गंवा दिया कांग्रेस ने।